परम्परा और संस्कारों से जुड़ी नीता अम्बानी अपने कल्चर को प्रमोड करने का कोई भी मौका नहीं छोड़ती। हाल ही में वो पैरिस ओलंपिक में परिवार के साथ नजराई जहां वो एक से बढ़कर एक साड़ी पहने दिख रही हैं। पैरिस में उन्होंने इंडिया हॉस का उद्गाटन किया जहां सुदेश की माध्यम से उन्होंने पूरे दुनिया में भारत की अद्वुद कला का प्रदर्शन किया। कश्मीरी कणाई से बनारशी सिल्क साडी तक भारत की कोने कोने की कला को वो प्रमोट करती दिख रही है 7 अगस्त को नेशनल हेंडलूम डे है इस दिन को मनाने का मकसद भारत की समरिद्ध बुनकर परंपरा को याद रखना भारत की इस दरोहर को पूरी दुनिया में पहचान दिलाना और इस शिल्प कला से जुड़े आर्टिस्टों को ज्यादा से ज्यादा काम दिलाना ताकि लुप्त होते इन कारीगरों को पहचान मिले और काम भी और इसमें नीता अंबानी अपना पूरा योगदान दे रही हैं यूजर्स नीता अंबानी की बहुत तारीफे कर रही हैं लोगों ने लिखा मैं यू आरा सो इंस्पारिंग लव दिस इनिसेटिव रेली एक्सिलेंट जो मेडम वा स्वदेश अनंत अंबानी की शादी में नीता अंबानी ने अबू जानी संदीप खोसला और मनिश मलोतरा जैसे फैशन डिजैनर के साथ मिलकर स्वदेश ऑनलाइन की डिजैन की साधिया पहनी थी जिस पर हाथ की खुबसूरत नकाशी और एम्बरोडरी वर्क था इस बार इंडिया कोटी और वीक में फालगुनी शेन पिकोग भी स्वदेश ऑनलाइन के साथ मिलकर खुबसूरत कलेक्शन रंग महल लेकर आई गोल्डन सिल्क की इस कलेक्शन को जनता का प्यार मिला और इस कलेक्शन को रिप्रिजेंट करते दिखे रश्मिका मंदाना और विकी कोशल इससे पहले नीता अंबानी ने मनीश मलोतरा और स्वदेश ऑनलाइन की तयारी की बनारसी पिंक परपल साड़ी पहनी जिस पर खुबसूरत चारबाग मोटिफ मीना वर्क डिटेलिंग में किया था इसके साथ उन्होंने परपल ब्लाउज पहना था जो पिछवाई आर्ट में इंस्पार्ट था ये साड़ी उन्होंने अनन्त रादिका की वेडिंग सेलिबरेशन के दोरान पहनी थी नीता अंबानी ने अनन्त की शादी पर एक और जरी की कलरफुल साड़ी पहनी थी वारणसी की 28 चौक जाल रंग कार्ट साड़ी को बनाने में करीब 6 महीन लग गए और रंग कार्ट कलेक्शन से ही नीता अंबानी ने अबू जानी खोसला की एक घागरा आउटफिट पहना था इस सिल्क के घागरे पर कई रंग जैसे विंटेज, ब्रॉंज, ब्लेशिंग, पिंक और पिस्ता ग्रीन थे आउटफिट्स पर सिल्वर, जरदोजी वर्क, नकाशी, स्वारोक सी क्रिस्टल लगे थे इस आउटफिट्स को तयार करनी में 40 दिन का समय लगा इस स्पेशल आउटफिट्स के साथ ट्रेडिशनल रंग काट दुपट्टा था जिस पर कई पेस्टल शेड थे आप नीतामबानी के इस कारे की किस तरह तारीव करेंगे हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं ऐसे ही और वीडियोज के लिए आप नारी के पेज को यूट्यूब पर सब्सक्राइब फेस्बूक पर लाइक और इंस्टा पर फॉलो करना ना भूलें